विडियो में बात करेंगे फिलॉरी आदिवासी हैर ओल की दो महिने तक मैंने लगातार इस ओल को यूज के और मुझे क्या फर्क दिखा है वह हम इस वीडियो में बात करेंगे तो आगे पढ़ने से पहले मैं बता दू कि मैंने इसका पार्ट वन भी बनाया था जो कि मैंने कुछ दिन से यूज किया था उससे मुझे क्या फर्क दिखा था या शुरुआत में मुझे क्या फर्क दिखे जो कि बाद में मुझे फर्क नहीं अब दिख रहे हैं वो टोटल म दे दूँगी आप उसे चेक कर सकते हैं प्लस मैंने उसे कहां से खरीदा था ओईल कैसा है उसके फ्रेग्रेंस कैसी है वो सब कुछ मैंने वहाँ पर डीटेल पर बताया है यहां मैं सिर्फ एक आपको क्विक अपडेट देना चारी हूँ कि इस ओईल को मैंने यूज करना नह मुझे वो कहीं भी फूर्फिल होता हुआ नहीं दिखा जो कि यह ओईल कलेम करता है दूसरा करता है कि डैंडर्फ रिमूव करेगा अब होता है अभी जस्त थोड़ा सा स्टार्ट हुआ है बट यह और वहीं रिमूव नहीं करा जबकि मैं सर्फ यही ऐल यूज कर रही हू और थर्ड ली यह बोलता है कि री ग्रोथ देगा बालों की तो री ग्रोथ मैं कह सकते हूं कि यह थोड़ा सा री ग्रोथ करता है अभी यह आप बेबी हैस जो देख रहे हैं यह इस ओईल को लगाने के बाद मुझे कुछ फर्क दिखा है इन में पहले इतने जादा नहीं थे अभी कुछ लाइक इनकी डेंसिटी कुछ जादा बढ़ी है कुछ जादा बाल यहां पर मुझे लग रहे हैं तो मुझे लग रहा है कि री ग्रोथ का शायद जो इशू है या री ग्रोथ ही कर सकता है तो मुझे इस ओईल का फिलहाल में यही बताना चाहूंगी कि यह हैर पॉल में तो मुझे बिल्कुल भी कारगर नहीं लगा डैंडर रिमूफ करने में नहीं लगा लेकिन री ग्रोथ शायद यह मुझे दे रहा है तो इस वीडियो के लिए इतना ही था फिलॉरी आदिवासी हैर ओल के बारे में इसमें दो वीडियो मैंने बना पहले वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें थैंक यू सो मच बाइब आई